तो अगर आपको बहुत गुस्सा आता है तो आप प्लीज शशांक आसन जरूर ट्राई करें नमस्कार दोस्तों आशा करता हूं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे जहां पर भी होंगे आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूं शशांक आसन के बारे में हमारे पूरे योगा के जितने भी आसन है उन सारे आसनों में सबसे अच्छा और सबसे सरलासन है शशांक आसन शर्षानकासन का मतलब है Moon Pose और Hair Pose इंगलिश में हम इसे Child Pose भी कहते हैं पुचले जानते हैं कि ये शर्षानकासन कैसे किया जाता है और इसके क्या benefits है पर ध्यान रहे अगर आपको बहुत ज़्यादा hybrid pressure है साइटिका की problem है या वर्टिको की problem है तो आप इस शर्षानकासन को बिल्कुल ना करें इसके लावब अगर आपको ये problems नहीं है तो आप आराम से शर्षानकासन कर सकते हैं शर्षानकासन करने के लिए हम सबसे पहले वज रासन में बैठेंगे जिसमें हम अपने दोनों पैनों को फोल्ड कर लें और इस प्रकार अपने हाथों को हम अपने घुटने के ऊपर पूरी तरीके से relax हमारे toes एक दूसरे से touch हमारे heels बाहर की और निकले हुए और बीच में हमारा hips रखते हुए पूरी तरीके से relax अपने मन को अपने शरीर को पूरी तरीके से शान्त इसके बाद हम अपने दोनों हाथों को पूरी तरीके से ऊपर की ओर स्क्रेच करें सासों को अंदर बढ़ते हुए पूरी तरीके से इन्हेल और एक्जेल करते हुए धीरे-धीरे हम आगे की ओर आएंगे अपने पेट को अपने थाइस पे रखते हुए पूरी तरीके से नीचे हाथ हमारे सामने हमारे हिप्स पीछे हमारे हील्स पर और अपने फोर हेट को अपने माथे को नीचे लगाएंगे मैट से अपने हाथों को सागी की तरफ स्ट्रेश अपनी कमर को पीछे अपने लीट की तरफ स्ट्रेश हमारे पूरी भैट हमारी पूरी पीच पी इस तरीके से हम होल्ड करेंगे दीरे दीरे अपने hold का time हम बढ़ाएंगे 10 second, 10 second, 1 minute और फिर इसे प्रकार हम दीरे दीरे वापिस उपर की ओर आएं इसमें हमारे हाथ सीधे रहेंगे और अपनी peat को उठाते हुए सीधे और हाथों को नीचे लाते हुए एक्जेल जो हम शशानकासन करते हैं यह हमारी पूरी back हमारी कमर से लेकर के हमारी shoulders तर पूरी peat को आगे ती ओर stretch करता है एक-एक vertebrae को यह एक दूसरे से separate रखता है जिससे कि जो हमारी disc है उस पे pressure नहीं पड़ता हुए तो हमारी back problem नहीं होती है तो अगर हम शशानकासन को regular practice करते हैं तो हमारी peat की सारी muscles stretch रहेंगी हमारी disc पे अपना pressure नहीं होगा और हमारी जो vertebrae है वो भी एक दूसरे से दूर रहेंगी बहुत जारे कीस में देखा गया है कि शशानकासन slip disc में भी बहुत पाइदमन्द होता है यह हमारी pelvic muscles पे काम करता है हमारे side का nerves पे काम करता है और यह male and female दोनों के reproductive organs के लिए बहुत ही अच्छा आसन है शशानकासन सबसे बड़ा बाढ़ है कि अगर आपको गुसा आता है अगर बहुत ज़़ादा गुसcéल है ततो अगर आप शशानकासन प्राक्किस करते हैं और धीरे धीरे अपनी समय अबढ़ाते हैं ती सेकंड से लेकर के एक मिनेट और धीरे-धीरे थीन मिनेट से लेकर के दस मिनेट तक जब हम इसको करना शुरू कर देंगे तो ये जो calmness का effect है ये हमारे शरील पर बहुत अच्छे से दिखाई देगा तो अगर आपको बहुत गुस्सा आता है तो आप प्लीज शशानकासन जरूर ड्राई करें तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये छोटा सा वीडियो शशानकासन के ऊपर अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन दबाएं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू